नमस्कार दोस्तों, Gyan Mind में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि Har Ghar Tiranga Vala Photo Editing कैसे कर सकते हो। मतलब गाइस आप Apne Photo Me Har Ghar Tiranga वाली फ्रेम कैसे ऐड कर सकते हो, या फिर गाइस आप जो हर घर तिरंगे के अंदर जो अपना फोटो कैसे एडिट कर सकते हो। तो गाइस अगर आप भी जानना चाहते हो तो इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना, कहीं पर भी स्किप मत करना। गाइस वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर देना और इसे ऑल पर सेट कर देना है। इससे आने वाली हमारी नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिला करेगी। तो चलिए फ्रेंड्स आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले इसके लिए आपको करना क्या होगा, Har Ghar Tiranga वाली फ्रेम को आपको सबसे पहले क्या करना होगा, उसके अंदर अपनी फ़ोटो एडिट करने के लिए सबसे पहले तो जिस भी फोटो को आप जो है तिरंगे के साथ एडिट करना चाहते हो उस फोटो का जो है बैकग्राउंड सबसे पहले आपको रिमूव कर लेना, उस फोटो को जो आपको पीएनजी फोटो बनाना पड़ेगा। तो सबसे पहले इसके लिए हम क्या करेंगे, जाएंगे अपने फ़ोन के गूगल क्रोम के अंदर। गूगल क्रोम के अंदर आने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार में यहाँ पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको टाइप करना है रिमूव डॉट बिजी। तो देख सकते हो मैंने यहाँ पर रिमूव बिजी ऑलरेडी यहाँ पर जो है टाइप करके रखा हुआ, मतलब सर्च करके रखा हुआ है। तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही गाइज यहाँ पर देख सकते हो रिमूव बैकग्राउंड का जो रिमूव इमेज बैकग्राउंड का वेबसाइट हमारे सामने आ जाएगा। तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे, रिमूव इमेज बैकग्राउंड के ऊपर क्लिक करेंगे। अब गाइज यहाँ पर देख सकते हो रिमूव इमेज बैकग्राउंड की वेबसाइट हमारे सामने ओपन हो चुकी है। तो अब गाइज हम अपने फोटो का जो बैकग्राउंड है वो यहाँ से रिमूव कर लेते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर अपलोड इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमारी गैलरी ओपन हो जाएगी। तो अब गाइज हम क्या करेंगे, हमारी गैलरी से हम कोई भी फोटो एक सेलेक्ट करेंगे जिसका हम जो है बैकग्राउंड रिमूव करेंगे। तो उसके लिए क्या करेंगे, हमारी गैलरी ओपन हो जाएगी। उसके लिए हमारी गैलरी में से जो भी फोटो हमें जो यहाँ पर सेलेक्ट करनी है, मतलब जिस भी फोटो का हमको बैकग्राउंड रिमूव करना है, सिंपली गाइज उस फोटो को आपको जो है सेलेक्ट कर लेना, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हमारी गैलरी ओपन हो चुकी है। अब गाइज हमारी गैलरी में से यहाँ से ऑल फोटोज़ क्लिक करके यहाँ से जिस भी फोटो का मैं बैकग्राउंड रिमूव करना चाहता हूँ उस फोटो को मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लूँगा, ठीक है ना। तो आपको भी अपनी फ़ोटो को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए गाइज हम यहाँ से हमारी फ़ोटो को सेलेक्ट करेंगे। तो फोटो को सेलेक्ट करने के लिए गैलरी यहाँ पर ओपन हो चुकी है। तो ये वाली फोटो जो हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, ठीक है ना। तो इस फोटो के ऊपर हम क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर हमारी जो फोटो रहेगी वो यहाँ पर ऐड हो जाएगी, ठीक है ना। इस वेबसाइट में ऐड हो जाएगी और ऑटोमेटिकली इसका जो बैकग्राउंड है यहाँ से रिमूव हो जाएगा। तो देख सकते हो हमारा जो बैकग्राउंड है सिर्फ एक क्लिक के अंदर यहाँ से ऑटोमेटिकली रिमूव हो चुका है। अब गाइस हम क्या करेंगे, इसे अपनी गैलरी में सेव करेंगे सबसे पहले। तो गैलरी में सेव करने के लिए क्या करना होगा, डाउनलोड वाला ऑप्शन इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही गाइस यहाँ पर जो है इसके ऊपर हम डाउनलोड के ऊपर क्लिक करेंगे। डाउनलोड के ऊपर क्लिक करने के बाद एक तो फाइल डाउनलोडेड, ठीक है ना, हमारी फाइल जो है एक क्लिक के अंदर यहाँ पर डाउनलोड हो चुकी है बैकग्राउंड रिमूव होने के बाद। तो चलिए अब यहाँ से हम बैक आते हैं। बैक आने के बाद अब गाइस आपको क्या करना होगा, अपने फ़ोन में एक प्ले स्टोर से एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, ठीक है ना। तो प्ले स्टोर से एप्लीकेशन कौन सी डाउनलोड करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले प्ले स्टोर में जाएंगे।
प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है पिक्चर एडिटर। या फिर आप जो पिक्सल लैब करके भी यहाँ पर एप्लीकेशन को सर्च कर सकते हो। पिक्सल लैब भी इसी का नाम है और यहाँ पर पिक्चर एडिटर भी इसी का नाम है। मतलब पिक्सल लैब सर्च करोगे तब भी गाइस यही एप्लीकेशन आएगी और पिक्चर एडिटर सर्च करोगे तब भी यही एप्लीकेशन आएगी। तो आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो चलिए यहाँ पर हम पिक्चर एडिटर को ओपन करते हैं। तो जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद सबसे फर्स्ट आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो सबसे पहले तो क्या करना होगा, यहाँ पर ये जो ऑब्जेक्ट है इसको आपको रिमूव करना है। ये जो न्यू टेक्स्ट लिखा हुआ है इसके ऊपर क्लिक करके, डिलीट के ऊपर क्लिक करके ऊपर की साइड में यहाँ से इस ऑब्जेक्ट को आपको जो है डिलीट करना है, ठीक है ना। इसको डिलीट करने के बाद सबसे पहले क्या करना होगा, आपको जो है अपने फ़ोन में यहाँ पर एक तिरंगे वाली फ्रेम को, Har Ghar Tiranga वाली जो फ्रेम है वो सबसे पहले यहाँ पर आपको जो है सेलेक्ट करनी होगी। तो कैसे सेलेक्ट करेंगे, तो उसके लिए ऊपर की साइड में जो प्लस वाला आइकॉन है इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। प्लस वाले आइकॉन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर फ्रॉम गैलरी के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमारी गैलरी ओपन हो जाएगी, ठीक है ना। तो अब हमारी गैलरी से हमें एक फ्रेम को सेलेक्ट करना होगा। तो कौन सी फ्रेम है मैं आपको बता देता हूँ। तो ये वाली फ्रेम है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। दो बार इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारी फ्रेम जो यहाँ पर ऐड हो जाएगी, ठीक है ना। अब गाइज मैं आपको बता देता हूँ ये वाली फ्रेम आप कहाँ से डाउनलोड करेंगे, आपको अपने फ़ोन में कैसे डाउनलोड करनी है। तो इस फ्रेम की जो लिंक है वो वो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। इस फ्रेम को मैंने तैयार किया हुआ है, इसकी जो डाउनलोडिंग लिंक है वो मैंने आपको जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। वहाँ जाकर आप जो इस फ्रेम को डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर टिक वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमारी फ्रेम यहाँ पर ऐड हो चुकी है। हम अपनी फ्रेम को यहाँ से एडजस्ट कर लेते हैं। फ्रेम को यहाँ पर इस तरह से आपको भी एडजस्ट कर लेना, ठीक है ना। फ्रेम को मैंने एडजस्ट कर लिया। अब गाइस हम क्या करेंगे, ऊपर की साइड में यहाँ पर जो प्लस वाला आइकॉन है इसके ऊपर फिर से हम क्लिक करेंगे। इसके ऊपर क्लिक करेंगे, उसके बाद फ्रॉम गैलरी के ऊपर हम क्लिक करेंगे। अब गाइस हमें क्या करना होगा, फ्रॉम गैलरी के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर गाइस हमारी गैलरी ओपन हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर जो भी फोटो का हमने बैकग्राउंड रिमूव किया था रिमूव डॉट बीजी के अंदर, उस फोटो को सेलेक्ट करना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर सबसे पहले इस फोटो को हम सेलेक्ट करेंगे। दो बार जैसे क्लिक करेंगे हमारी फोटो यहाँ पर ऐड हो जाएगी। अब इसके बाद ऐड और ऐड हो चुकी है फोटो। यहाँ पर हम नीचे की साइड में टिक पे क्लिक करेंगे। टिक पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमारी जो फोटो है वो यहाँ पर आ चुकी है, ठीक है ना। अब यहाँ पर आपको क्या करना होगा, अपनी फ़ोटो को जो है अपने हिसाब से अपनी फ़ोटो को साइज़ में आपको जो है सेट कर लेना, ठीक है ना। जितनी भी फ्रेम है उस फ्रेम के हिसाब से आप अपनी फ़ोटो को यहाँ पर जो है एडजस्ट कर सकते हो, सेट कर सकते हो, ठीक है ना। तो देख सकते हो मैंने अपने हिसाब से इस तरह से अपनी फ़ोटो को यहाँ पर जो है सेट कर लिया, ठीक है ना। जो भी फोटो यहाँ पर आप रखना चाहते हो, सबसे पहले बैकग्राउंड आपको रिमूव करना, मैंने आपको फर्स्ट में बता दिया था। बैकग्राउंड रिमूव करने के बाद इस फ्रेम के अंदर इस तरह से फोटो को आपको ऐड करना है। उसके बाद इसमें कोई भी आपको एडिट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सब कुछ मैंने इस फ्रेम के अंदर एडिट करके रखा हुआ है। तो आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली यहाँ पर आपको जो अपनी फ़ोटो ऐड करनी है पीएनजी फ़ोटो, और उसके बाद यहाँ पर आपको जो है फ़ोटो को सेव कर लेना है, ठीक है ना। तो फोटो हमारी जो कंप्लीट रेडी हो चुकी है। अब यहाँ पर सेव करने के लिए क्या करना होगा, ऊपर की साइड में थ्री डॉट वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पर एक्सपोर्ट इमेज वाला ऑप्शन आएगा, तो इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे।
क्लिक करने के बाद यहाँ पर जेपीजी सेलेक्ट है तो यही रहने देना है और यहाँ पर क्वालिटी वाला जो ऑप्शन है नीचे की साइड में यहाँ पर डिफॉल्ट सेट है तो इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम क्या करेंगे कि जो हाई अल्ट्रा है, देख तो नीचे की साइड में अल्ट्रा है, अल्ट्रा के ऊपर क्लिक करेंगे तो अल्ट्रा सेलेक्ट हो चुकी है। उसके बाद सेव टू गैलरी के ऊपर हम क्लिक करेंगे। तो जैसे ही हम सेव टू गैलरी के ऊपर क्लिक करेंगे हमारी जो फोटो रहेगी वो सेव हो जाएगी और उसके बाद यहाँ पर कुछ ऐड शो होगी। तो आपको क्या करना होगा, ऐड को क्लोज कर लेना है। ऐड को क्लोज करने के बाद डायरेक्टली यहाँ से हम बैक आएंगे। बैक आने के बाद हमारी गैलरी के अंदर जाएंगे। गैलरी में जाने के बाद यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ हमारी जो फोटो है कुछ इस तरह से जो है सेव हो चुकी है, ठीक है ना। तो इस तरह से गाइज आप जो Har Ghar Tiranga वाला जो फोटो है वो हमारे फ़ोन में जो है एडिट कर सकते हो। तो गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।